शो फाइनले दोस्तों टीबेस कमपनी हिरो की एक्स्टीम 125 आर को टक कर देने के लिए अब अपनी रेडर 125 को अपडेट करके मार्केट में लाँच करने जा रही है जिसमें दोस्तों अब आपको डूल डिस ब्रेक के साथ साथ सिंगल चैनल एवियस और की की स्टट का फी कि इस बाइक में कमपनी ने क्या क्या बदलाब किया हैं कब तक इस अपडेटेट वर्जन को हमारे इंडियन टुएलर मार्केट में लाँच किया जाएगा और अपडेट होने के बाद अब इसकी नई प्राइस क्या होगी उन सभी चीजों के बारे में जानकरी देने वाला तो दोस्तो हीरो कमपनी ने जब से अपनी XT125R को लांच किया है तब से रेडर 125 की डिमान में कभी कमी आई है और इसी चीज को ध्यान में रखते है अब TBS कमपनी अपनी रेडर को काफी सारे अपडेट करनी वाली है तो यहाँ पर सबसे पहले बदलाब की बात करो तो दो सबसे बड़ी जब अपडेट किया है वो है अब इस बाइक में आपको डॉल डिस ब्रेक के साथ साथ सिंगल चनल ABS ब्रेकिंग सिस्टम देखने को मिल जाएगा जबकि दोस्तो अभी जो रेडर 125 इंडियन मार्केट में मौझूद है उसमें आपको सिप पॉर्ट पर डिस के साथ CBS अनि कॉम्बी ब्रेकरिंग सिस्टम देखने को मिलता है तो यह जो अपडेट है दोस्तो वो कमपनी ने काफी बड़िया अपडेट किया है आपको इसकी ये अपडेट कैसी लेगी निचे कमन बग्स में जुरूर बताइए इस बाइक की जो दूसरी सबसे बड़ी की तरह ही देखने को मिल जाएगा प्राइसिंग की बात करें तो दोस्तो अपडेट होने के बाद अब इसकी प्राइसिंग साथ से 10,000 रुपए ज्यादा हो शकती है तो आपका इस अपडेटेट टीवेस रेटर 125 के बारे में क्या उपन है दोस्तों उन निशे कमन बॉक्स की वीडियो में धैके इंफ्रमसन अब को अच्छे लगे अगर वीडियो में घैलके और शरी इंफरमसन पाने के लिए चैनल को सबस्क्राइब कर दिजेगा मिलता है प्रिथ